हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल पर। लेके आ गया हूं फिर से एक नया व्लॉग आप सभी के लिए। और दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि इस चैनल पर लेकर आता हूं मैं ज्यादातर आपके ट्रैवल से रिलेटेड और एयरपोर्ट से रिलेटेड वीडियो। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है किसी वीडियो पे जाकर आप कमेंट करें, मैं आपको उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगा। दोस्तों, आज का जो व्लॉग होने जा रहा है वो होने जा रहा है ticket फेयर्स के बारे में। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि हमें कहां से सस्ती ticket मिल पाएगी, तो उसी के बारे में आज इस ब्लॉग के अंदर बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, सस्ता ticket लेने से पहले आपको एयरलाइन के ticket का फंडा पता होना चाहिए कि कब कब एयरलाइन का ticket का प्राइस बढ़ता है और कब कब सस्ता होता है। तो उसके लिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, किसी भी एयरलाइन का ticket आप छह महीने आगे तक का बुक कर सकते हैं और ये मैक्सिमम टाइम है। जैसे कि अभी चल रहा है नवंबर, तो आप मार्च अप्रैल तक का ticket बुक कर सकते हैं। और दोस्तों, इसमें मैं आपको क्लियरली बताना चाहूंगा, अगर किसी एरोप्लेन में सीटें हैं 180 यानी कि 180 ticket किसी एयरलाइन के हैं, तो दोस्तों जिस भी जगह आप जा रहे हैं वहां का एक बेस फेयर होता है। जैसे कि अगर आप दिल्ली से मुंबई ट्रैवल करना चाहते हैं तो वहां का बेस फेयर जो है साढ़े तीन हजार रुपए है, तो वो ticket कभी भी साढ़े तीन हजार से कम नहीं जाएगा प्राइस। और जैसे जैसे टाइम नजदीक आता जाएगा, जैसे कि छह महीने आगे का आप ticket करना चाहते हैं तो वो प्राइस बढ़ता रहेगा। जैसे जैसे सीटें फिल होती रहती है एयरलाइन की, यानी कि अगर 180 ticket एयरलाइन के पास है और उसके पास अब धीरे धीरे करते हुए 50 से 60 बचे हुए हैं, तो दोस्तों जैसे जैसे सीटें कम होती रहती है वैसे ही वैसे प्राइस बढ़ता रहता है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, मैंने एक पैसेंजर को देखा था जिसने दिल्ली से मुंबई का ticket सिर्फ एक साइड जाने जाने का ticket दिल्ली से मुंबई पच्चीस हजार का खरीदा था, क्योंकि उन्हें ऑन the spot ticket करना पड़ा ऑन the spot तत्काल में, और उस टाइम किसी भी एयरलाइन में ticket नहीं आ रहा था और उनका बहुत अर्जेंट काम था। पच्चीस हजार का ticket लेके वो दिल्ली से मुंबई गए, जो कि सिर्फ एक साइड का ticket था। तो जैसे जैसे आपका टाइम नजदीक आता रहता है या दिन के दिन आप ticket करना चाहते हैं, वो ticket आपको महंगा ही मिलने वाला है। बट अगर आप थोड़ा प्लानिंग करेंगे, दो महीने तीन महीने पहले अगर आपकी प्लानिंग है या फिर छह महीने पहले, तो आप वो ticket को बेस फेयर पे ले सकते हैं, जितना भी उस एयरलाइन का बेस फेयर है उस डेस्टिनेशन में जाने के लिए। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको बता दिया, अगर आप जितना प्लानिंग करके दो या तीन महीने आगे का ticket या छह महीने आगे का ticket लेंगे, उतना ही सस्ता आपको वो ticket पड़ने वाला है। उसी तरीके से दोस्तों एयरपोर्ट पर आपको मिल जाने वाले हैं तीन से चार तरीके के पैसेंजर आपको मिलेंगे। एक पैसेंजर रहेंगे जिनको हॉलीडे के लिए जाना है साल में एक बार, तो वो लोग इस तरीके के ticket प्लान कर सकते हैं छह महीने पहले बुक करके। बट आपको दोस्तों थोड़ा ट्रैक रखना पड़ेगा, छह महीने पहले जो आपने ticket किया है, हो सकता है फ्लाइट का टाइम चेंज हो जाए, फ्लाइट का रिशेड्यूल हो जाए या कैंसिल हो जाए, या फिर फ्लाइट डिले हो जाए, या फिर फ्लाइट नंबर चेंज हो जाए, तो वो ट्रैक आपको रखना पड़ेगा। और इस तरीके से आप सस्ता ticket ले सकते हैं जो भी लोग हॉलीडे प्लान करते हैं, साल में एक बार जाते हैं। दूसरे पैसेंजर होते हैं जिनको अपने बिजनेस के लिए ट्रैवल करना पड़ता है एक जगह से दूसरी जगह, उन लोगों के लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि वो लोग किसी भी एजेंट को, लोकल एजेंट को पकड़ के रखें जो लोग ticket वगैरह देते हैं कैफे वगैरह से, या फिर जो लोग ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, बहुत सारी वेबसाइट है, Goibibo, Make My Trip, Ease My Trip, I X की गो, इस तरीके की वेबसाइट से भी आप फायदा ले सकते हैं। अगर आपको बिजनेस के लिए ट्रैवल करना है तो ये तीन चार ऑप्शन आपके पास है। तीसरे पैसेंजर होते हैं जिनकी कंपनी उनको ticket करके देती है एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, बिजनेस मीटिंग के लिए जो भी है, तो उन पैसेंजर्स को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारा खर्चा आपका कंपनी उठाने वाली है। जितने का भी ticket होगा आपकी कंपनी करके आपको देगी और प्लस आपको एयरलाइन बता देगी। दोस्तों इसी तरीके से चौथे पैसेंजर जो होते हैं उनको ज्यादातर स्टूडेंट या जो लोग पर्सनल वर्क के लिए या फिर किसी से मिलने जाने के लिए ticket बुक करते हैं ऑन द स्पॉट, तो दोस्तों उन लोगों के लिए भी सजेस्ट करूंगा कि वो ज्यादातर जो वेबसाइट है I X E go, Goibibo, Make My Trip या ईज माई ट्रिप या स्काई स्कैनर, इस तरीके की वेबसाइट से ticket बुक करके थोड़ा फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि आपके पास जो ऑन द स्पॉट ticket होते हैं वो एयरलाइन के पास आपको थोड़ा महंगा ही मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा discount पा सकते हैं अगर आप इन वेबसाइट पे जाके ticket बनाएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। कोई भी अगर आपको परेशानी होती है ticket या किसी भी चीज से लेके, आप मुझे कमेंट करें। और दोस्तों चैनल पर अगर आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें और जितना ज्यादा हो सके शेयर करें सभी पैसेंजर और सभी यात्रियों। दोस्तों मिलते हैं फिर से एक मजेदार नए व्लॉग के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग के अंदर।